इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आ रही है लॉकडाउन से संबंधित। हरियाणा सरकार ने एक हफ्ते के लिए लॉकडाउन बढ़ा दिया है। आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, मैं आपको विस्तार से बताऊंगा ऑफिशियल लेटर के माध्यम से कि सरकार ने क्या नई गाइडलाइंस जारी की हैं और अब क्या खुलेंगे और क्या बंद रहेंगे। एक एक पॉइंट पर विस्तार से चर्चा करेंगे, तो आप वीडियो के साथ बने रहिएगा और वीडियो को बीच में स्किप मत करिएगा। तो हरियाणा सरकार ने कुछ और राहतों के साथ महामारी अलर्ट सुरक्षित हरियाणा की पाबंदियों को एक हफ्ते के लिए बढ़ा दिया है। अब ये पाबंदियां 5 जुलाई तक जारी रहेंगी। तो आप देख सकते हैं कि महामारी अलर्ट और सुरक्षित हरियाणा एक हफ्ते के लिए बढ़ा दिया है, 5 जुलाई 2021 तक लागू रहेगा। और साथ में कहा गया है कि कुछ और राहतें भी दी गई हैं। तो आइए जानते हैं न्यू गाइडलाइंस के बारे में और क्या नई राहतें दी हैं वो भी जान लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हरियाणा सरकार ने ऑर्डर जारी किया है 27 जून 2021 को, जिसमें महामारी अलर्ट सुरक्षित हरियाणा एक हफ्ते के लिए बढ़ा दिया है 5 जुलाई 2021 तक। तो मैं आपको इसमें मेन मेन पॉइंट्स बता देता हूँ। Anganwadi centres and creches under women and child development department shall remain closed up to 31 July 2021। तो आंगनवाड़ी सेंटर और क्रेचे भी बंद रहेंगे 31 जुलाई 2021 तक, यानी पूरे जुलाई के महीने बंद रहेंगे। Department of women and child welfare Haryana shall release methodology for implementation of various women and child welfare programmes in the state. तो universities campuses are allowed to open for research scholars, practical classes in laboratories and remedial classes, doubt classes by adopting requisite social distancing norms, regular sanitization and COVID-19 appropriate behaviour norms. तो यूनिवर्सिटीज़ भी खोल दी हैं, लेकिन सिर्फ उनके लिए, रिसर्च स्कॉलर्स के लिए, प्रैक्टिकल क्लासेस के लिए और रेमेडियल क्लासेस या फिर कोई डाउट क्लासेस हैं सिर्फ उनके लिए, वो भी अगर कोविड नाइन्टीन की जो गाइडलाइंस है उनका पालन करने के बाद। तो स्टूडेंट्स के लिए अभी भी बंद है university campuses. However the following relaxation shall continue as permitted by earlier order. तो जो पहले रिलैक्सेशन थी वो जारी रहेंगी। क्या क्या? सभी शॉप्स खुलेंगी 9 से 8 बजे तक, मॉल्स खुलेंगे सुबह 10 से रात के 8 बजे तक, रेस्टोरेंट बार खुलेंगे सुबह 10 से रात के 10 बजे तक, लेकिन 50% क्षमता के साथ। होम डिलीवरी अलाउड है रात के 10 बजे तक। रिलीजियस प्लेसेस 50 पर्सन के साथ खुल सकते हैं सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के बाद, यानी कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइंस का पालन करने के बाद। कॉर्पोरेट ऑफिस भी खुल सकते हैं फुल अटेंडेंस के साथ, लेकिन कोविड गाइडलाइन का पालन करना होगा। शादी समारोह में 50 जो व्यक्ति हैं आ सकते हैं, लेकिन स्ट्रिक्ट पालन करना होगा कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइंस का। बारात नहीं निकाल सकते हैं। However weddings can take place at places other than home. तो पहले घर पे ही अलाउड थी शादियां, तो अब बाहर भी कर सकते हैं। In open spaces gatherings will be allowed with ceiling of 50 percent. तो खुले में अगर कोई शादी समारोह या कोई भी समारोह करना है तो 50% अलाउड होंगे, कोविड नाइन्टीन का पालन करना होगा जो गाइडलाइंस हैं। Club house, restaurant, bar, golf courses ये भी सब खुलेंगे 50% कैपेसिटी के साथ सुबह 10 से रात के 10 बजे तक।
Members visitors shall be allowed to play in golf courses by the management in a staggered manner so as to avoid overcrowding. तो थोड़े थोड़े व्यक्तियों के साथ ही गोल्फ कोर्सेज में व्यक्ति आ सकते हैं, इकट्ठे ज़्यादा भीड़ नहीं जुटनी चाहिए, ऐसा ध्यान रखना होगा। जिम्स भी अलाउड हैं सुबह छः से रात के आठ बजे तक, लेकिन फिफ्टी परसेंट कैपेसिटी के साथ। ऑल प्रोडक्शन यूनिट्स यानी कि फैक्ट्रीज, एस्टेब्लिशमेंट, इंडस्ट्रीज, उन्हें भी खोलने की इजाज़त दे रखी है। कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइन का पालन करना होगा। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस, स्टेडियम्स परमिटेड है कि इन्हें भी आप खोल सकते हैं, और लेकिन इनमें ऑडियंस अलाउड नहीं है। कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइन का पालन करना होगा। स्विमिंग पूल बंद है, स्पास बंद है। The DC of the concerned district are hereby directed authorized to work out the modalities of implementing the above mentioned relaxation strictly. तो जो भी ऊपर गाइडलाइंस जारी की हैं हरियाणा के चीफ सेक्रेटरी श्री विजयवर्धन जी ने, उनका पालन करना करवाना होगा डीसी साहब को अपने अपने जिलों में। तो ये सभी गाइडलाइंस जारी की हैं आज हरियाणा सरकार ने, जो पाँच तारीख तक हमारा जो लॉकडाउन है बढ़ा दिया है हरियाणा में। आप अब आपको इन सभी गाइडलाइंस का पालन करना होगा। और अब बार बार मुझसे पूछा जाता है कि यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, स्कूल, शिक्षण संस्थान कब तक खुलेंगे। तो देखिए, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, अगर आपने नहीं देखी है वो वीडियो तो मैं उस वीडियो का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देख लीजिएगा कि हरियाणा के जो शिक्षा मंत्री हैं श्री कंवर पाल गुर्जर जी, उन्होंने कहा कि हम कोई भी जल्दबाजी में स्कूल नहीं खोलेंगे। तीस जून 2021 तक तो वैसे ही बंद कर रखे हैं, उसके बाद भी सरकार एक्सपर्ट्स की राय जानकर फैसला लेगी कि स्कूल खोलने हैं कि नहीं खोलने हैं। तो स्कूल और कॉलेजेस पूरी तरह से बंद है तीस जून 2021 तक, उसके बाद ही हरियाणा सरकार फैसला लेगी, वो भी एक्सपर्ट्स की राय जानने के बाद।